New R three twenty twenty four model जो कि आपको अब दिल्ली में एक लाख साठ हज़ार रुपये में मिलने वाली है। जी हाँ, हम आज हम बात करने वाले हैं डेल्टा r3 के बारे में और आज की वीडियो में मैं आपको डिटेल में इसकी स्पेसिफिकेशंस बताऊंगा। एक बार मैं इसका फ्रंट से आपको दिखा देता हूँ। फ्रंट से लुक कुछ इस तरीके की आपको मिल जाती है। एक बार मैं इसकी हेडलाइट ऑन कर देता हूँ, जो कि आप देख सकते हो इसके मिड में और राइट और लेफ्ट में आपको प्रोजेक्टर लैम्प मिल जाएंगे जो कि एलईडी में है। लेफ्ट और राइट साइड के पैनल पे आप देखोगे तो इंडिकेटर का भी ऑप्शन इसमें मिल जाता है। एक बार ऑन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो इंडिकेटर है काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और ये जो लुक है काफ़ी अच्छी बना रखी है इस बाइक की। ये जो बाइक आती है आपको रेड, ब्लैक और ग्रे कलर के कॉम्बिनेशन में आपको मिल जाती है। नीचे अगर हम इसके सस्पेंशन की बात करें, सस्पेंशन एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें आपको सस्पेंशन टेलीस्कोपिक में मिल जाते हैं।
फ्रंट में आपको मडगार्ड
गार्ड मिल जाएगा जो कि रेड कलर का है और ये भी आपको प्लास्टिक में देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ आओगे तो नीचे आपको ये बाइक अलॉय में मिलने वाली है, जिसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाएगा। कुछ इस तरीके का आपको टायर मिलेगा और डिस्क इसमें आपको डुअल डिस्क देखने को मिल जाएगी। राइट और लेफ्ट दोनों तरफ आप इसकी डिस्क देख सकते हो और कुछ इस तरीके की डिस्क है ये, जो कि न्यूली डिज़ाइन में है। इसके बाद इस बाइक में आपको एबीएस नहीं मिलता है क्योंकि ये एक इलेक्ट्रिक बाइक है। और साइड में पैनल पे आप देख सकते हो इसमें r3 का आपको स्टिकरिंग देखने को मिल जाएगी, इंडिकेटर मिल जाएगा, ग्रे कलर का पैनल आपको ये मिल जाता है। और इसके बाद अगर हम इस बाइक की बात करें तो ये जो बाइक है ये आपको इलेक्ट्रिक में मिलेगी और ये एक बार फुल चार्ज होने पे लगभग 80 से 90 किलोमीटर तक जा सकती है। और इसका जो टोटल टॉप स्पीड है वो आपकी 130 तक है। और नीचे की तरफ आप देख सकते हो इसमें इंजन की जगह बैटरी लगी हुई होती है जो कि 3000 के एच की बैटरी होती है। और नीचे की तरफ आप देख सकते हो ये ब्लैक कलर का ऑप्शन इसमें मिल जाता है। और साथ में इसके फुटरेस्ट की बात करें तो राइडर और पिलियन के लिए आपको सेम मेटल में फुटरेस्ट देखने को मिल जाएंगे। और इस बाइक में ना एक चीज़ और दिखा देता हूँ, पीछे की भी आप लोग देख सकते हो पूरी की पूरी r3 की तरह है। और रेड कलर का इसका आपको टैंक देखने को मिल जाएगा जो कि मेटल में आता है। डेल्टा r3 की ये बाइक है जो कि जेव ऑटोमोटिव्स ने इसको लॉन्च किया है। फ्यूल टैंक का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, सेम आपको r3 की तरह मिल जाता है। इसका जो मीटर है, मीटर आप देख सकते हो पूरा डिजिटल में आपको देखने को मिल जाएगा। स्मार्टफोन कनेक्टिविटी भी इसमें देखने को मिल जाएगी। साथ में इसमें आपको जो बैटरी का है कि कितनी है वो सारी चीज़ें इसमें दिख जाएगी। और इसको आप इस की से भी कंट्रोल कर सकते हो। इस बाइक को ऑन ऑफ करने का सिस्टम भी इसमें दे रखा है। अगर कोई आपकी बाइक छेड़ता है तो वो भी ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। नीचे की तरफ आप देख सकते हो काफ़ी सारे न्यूली डिज़ाइन इसमें आपको स्विच देखने को मिल जाएंगे। लेफ्ट और राइट दोनों तरफ देख सकते हो। और बिल्कुल मतलब जो ये स्विच है ना, मेरे को नहीं लगता कि सारे काम के होंगे, बस बनाया इसको r3 की तरह है। वैसे ये एक इलेक्ट्रिक बाइक है, ठीक है। सीट आप देख सकते हो, स्प्लिट सीट आपको देखने को मिल जाएगी जो कि काफ़ी कुशनिंग है, काफ़ी अच्छी है इसकी। और पीछे की तरफ आप काउल देख सकते हो, ये भी आपको रेड कलर में मिलने वाला है। और पीछे की आप बैकलाइट देख रहे हो, बैकलाइट भी आपको एलईडी में मिल जाएगी। एक बार मैं ऑन करके दिखा देता हूँ इसके जो इंडिकेटर है और बैकलाइट है और इंडिकेटर दोनों आप देख सकते हो ऑन हो चुके हैं। पीछे की जो इंडिकेटर है वो भी आपको एलईडी में मिलने वाले हैं, ठीक है। ये जो एलईडी के पीछे के नंबर प्लेट के जो ऑप्शन है इसमें आपको सेम एलईडी में मिल जाता है नंबर प्लेट लाइट का। और अगर हम इसके टायर की बात करें तो टायर आपको सेम आपको ट्यूबलेस में देखने को मिल जाएगा। पीछे भी आपको डिस्क मिल जाएगी देखने को। और ये जो बाइक है अलॉय में आती है। और ये जो कंपनी का टायर है ना, ये एमआरएफ कंपनी का टायर है, जैसा कि आप सामने देख सकते हो, ठीक है। और लेफ़्ट साइड से अगर इसकी लुक की बात की जाए तो लेफ़्ट साइड से कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाती है और सेम आपको फुटरेस्ट देखने को मिल जाते हैं। और ये क्या है कि सिर्फ सिटी राइड के लिए ही है, जिसकी जो रनिंग है 80 से 90 किलोमीटर आपका अप डाउन है तो आप इस बाइक को परचेज़ कर सकते हो। और एक लाख साठ हज़ार रुपये में आपको स्पोर्ट्स बाइक मिल रही है, वो भी इलेक्ट्रिक। तो ये इंडिया की पहली ऐसी बाइक है जो सबसे सस्ती बाइक है। तो भाई कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये बाइक कैसी लगी।